नमस्कार, मैं praveen bajpai अपने YouTube channel math with Praveen bajpai पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। ये सीरीज जो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं SSC CHSL के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की, ये स्पेशली SSC CHSL 2022-23 की जो बच्चे प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली। इसमें हम जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए हैं सीएचएसएल के, वो सारे यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की अगर हम बात करें तो अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन प्रिपेयर कर लेते हो तो कम से कम 90% आप चीज़ों को कवर कर लेते हो। बस आपको करना कि अगर आपको एग्जाम में बेहतर स्कोर करना है तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन प्लस आपका जो बेसिक का मैथ्स का कॉन्सेप्ट है उसको अगर आप अच्छे से क्लियर कर लोगे तो मैथ्स में आप बहुत अच्छा करके आओगे। और इस बार आपका टीयर वन क्वालिफाइंग है और टीयर टू के मार्क्स के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। तो ये जो प्रिपरेशन है वो आपकी प्री की भी प्रिपरेशन कराएगा और मेंस के लिए भी ये चीज़ काम आने वाली है। तो लगातार हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेंगे, पहले 2021 वाले करेंगे, उसके बाद हम लोग 2020, 2019, 2018 इस तरीके से सीरीज बाय सीरीज चलती रहेगी। ठीक है, जो 24 तारीख की जितनी भी शिफ्ट है, 24 मई की जो 24 मई से 2021 का एग्जाम हुआ था, 24 मई 2022 से, तो 24 मई की जितनी भी तीनों शिफ्ट हैं वो हमने डिस्कस करा दी हैं। उसके अलावा 25 मई की करा दी हैं, तो 26 मई की पहली शिफ्ट आज मैं डिस्कस कराने वाला हूँ। तो ये सीरीज़ आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली। उसके अलावा जो सीजीएल मेंस की बच्चे प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको भी ये क्लास देखनी चाहिए। उसके अलावा एमटीएस वाले जो बच्चे हैं उनके लिए भी क्लास बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। तो ये स्पेशली जो सीरीज स्टार्ट की है मैंने वो सीएचएसएल 2022-23 के जो एस्पिरेंट हैं उनके लिए स्टार्ट की और आपको इससे वाकई में बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है कि स्थिर जल में, स्थिर जल में एक नाव की चाल, स्थिर जल में एक नाव की चाल 12 किलोमीटर पर आवर है। धारा की दिशा में 18 किलोमीटर जाने और वापस आने में इसे कुल छः सही छः बटे सात घंटे का समय लगता है। तो धारा की चाल क्या होगी? मतलब अगर इसे लगाने के पर्पज से बात करें तो किस तरीके से लगेगा क्वेश्चन। देखो यहाँ पे हमें जो धारा की चाल है वो नहीं दी है, तो हम मान लेते हैं धारा की चाल y है। ठीक है, अब 18 किलोमीटर अगर धारा के दिशा में जाएगा तो धारा की दिशा में दोनों चालें जुड़ जाएंगी, यानी कि जो चाल होगी वो क्या होगी, 12 प्लस वाई, और धारा के विपरीत चाल क्या होगी, 12 माइनस वाई। तो टोटल यहाँ पे जो टाइम लगा, यहाँ पे जो टाइम लगा वो कितना है, छः सत्ते बयालीस, छः सत्ते बयालीस और छः कितना हुआ, अड़तालीस बट्टे सात। क्लियर। तो अब इसको सॉल्व कर लोगे आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, लेकिन हमको लगाना है दिमाग। जो अप्रोच मैं यहाँ पे सिखाने वाला हूँ आपको, यही आपको एग्जाम में भी अप्लाई करनी है। यहाँ पे बस आप ये देखो कि ये जो नीचे वाला सात आ रहा है वो कहीं ना कहीं ये वाली जो वैल्यू है वो दे रही है। इसका मतलब है कि जो मतलब नाव और धारा की चाल का प्लस माइनस कुछ ना कुछ ऐसा होगा जो यहाँ पे सात वैल्यू दे देगा। तो सात देखो किससे वैल्यू बन रही है, अगर हम यहाँ पे छः लें तो क्या बनेगा, बारह छः अठारह नहीं, सात या उसका मल्टीपल बनेगा। तो बारह और नौ कितना हुआ, इक्कीस। इसी से आपका सात के मल्टीपल वाली वैल्यू बन रही है, यानी कि यही हमारा ऑप्शन जो है वो करेक्ट होगा। बाकी आप इससे अगर बेसिक से करोगे तो इजीली क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। हमारा जो पर्पज़ है इस क्लास का वो ये है कि आप क्वेश्चंस में ये अप्रोच लगाना सीखो, क्योंकि जब आपका दिमाग काम करेगा तभी आप चीज़ें इधर उधर से जोड़ना शुरू करोगे और तभी आप जल्दी क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे। तो उम्मीद करता हूँ कि शायद जो कॉन्सेप्ट है वो आप अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे दिया हुआ है। यहाँ पे जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो ऊपर वाली चीज मत पढ़ो, ये देखो क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। पूछ रहा है कि सरकारी एजेंसियों द्वारा वर्ष 2016 में लगवाए गए सागौन के वृक्ष की तुलना में 2017 में लगवाए गए सागौन के वृक्षों की संख्या कितने प्रतिशत बढ़ी, यानी कि 2016 से 2017 में कितना बढ़ गया आपको ये बताना है। तो पर, प्रतिशत में निकालना है तो percentage is the part of fraction. 2016 में कितनी है सागौन में 25,000 और 2017 में कितने हो गए 35,000। तो आपको अगर परसेंटेज से सॉल्व करना है, परसेंटेज निकालना है तो आप इसे रेशियो में भी चेंज कर सकते हो। देखो दो जीरो से दो जीरो काट दें तो पचम पच्चीस और पाँच से पैंतीस, यानी कि पाँच से कितना हो गया सात हो गया, तो कितना बढ़ा दो बढ़ा, तो दो पाँच में बढ़ा तो सौ में कितना बढ़ जाएगा पाँच दूना, तो कितना हो जाएगा आपका चालीस परसेंट, यानी कि संख्या कितनी बढ़ गई आपकी चालीस परसेंट। तो चौथा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे दिया हुआ है, एक वस्तु के मूल्य में 45% की वृद्धि की जाती है और इसके बाद 15% प्रत्येक की दो क्रम क्रमिक छूटें दी जाती हैं। अंत में वस्तु के मूल्य में कितने प्रतिशत की वृद्धि या कमी हुई ये आपको बताना है। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो मान लेते हैं प्राइस कितना था सौ, सौ से इसकी वैल्यू 45% बढ़ा दी गई, यानी कि कितनी कर दी गई 145, और फिर इस पर 15% की दो छूटें दे दी गई, 15% की छूट दिया यानी कि पचासी बटे सौ इंटू पचासी बटे सौ। तो सॉल्व कर लो, देखो सत्रह बटे बीस आ जाएगा और यहाँ पर भी आपका कितना जाएगा सत्रह बटे बीस, तो ये कितना हो जाएगा आपका एक सौ पैंतालीस इंटू सत्रह सत्रावन कितना होता है आपका दो सौ नवासी बटे कितना जाएगा आपका चार सौ। तो जब इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा आपका एक सौ चार point seven six two five. तो कितने की सौ से अगर वैल्यू जो है वो एक सौ चार पॉइंट एक सौ चार point seven six two five हो गई, यानी कितने की वृद्धि हुई four point seven six two five की। तो पहला वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे दिया हुआ है, बेसिक क्वेश्चन है, इसे नॉर्मली आप आंख मीच के बता सकते हो। एक्स के वेतन में 20% की वृद्धि की जाती है और फिर 20% की कमी की जाती है, तो वेतन में क्या परिवर्तन हुआ? तो ऐसी कंडीशन में एक बार अगर वृद्धि हो एक बार कमी हो तो ऐसी कंडीशन में हमेशा क्या होगी, कमी होगी, और वो कितनी होगी, जो वैल्यू ये इक्वल है इसका स्क्वायर बटे हंड्रेड। तो 20 का स्क्वायर कितना हुआ 400 बटे हंड्रेड, यानी कि 4% की क्या हो जाएगी, कमी होगी। अब इसे बेसिक से भी समझ सकते हो, मान लेते हैं प्राइस सौ था, किसी भी एक्स का जो प्राइस है या एक्स का जो वेतन है वो सौ रुपये था, तो पहले सौ में क्या है बीस परसेंट की वृद्धि की गई तो एक सौ बीस बटे सौ किया गया और फिर बीस परसेंट की कमी की गई यानी कि अस्सी बटे सौ। तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हुए, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हुए, बारह अट्ठे कितना हुआ छियानवे, तो सौ से वैल्यू छियानवे हो गई यानी कि चार परसेंट की क्या हुई कमी। क्लियर। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है कि यदि त्रिभुज ए बी सी और पी क्यू आर दोनों समद्विबाहु हैं जिनमें क्रमशः ए बी बराबर है ए सी, पी क्यू बराबर है पी आर, इसके साथ ही साथ ए बी बराबर है पी क्यू, बी सी बराबर है क्यू आर, यदि कोण बी बराबर है पचास डिग्री तो कोण आर की वैल्यू कितनी होगी। देखो एक त्रिभुज है ए बी सी, एक त्रिभुज है आपका पी क्यू आर, एक है A B C, A B बराबर है ये वाली भुजाएं बराबर हैं, पी क्यू बराबर है पी आर के, ए बी और पी क्यू बराबर है। ए बी और पी क्यू बराबर होने का मतलब है ए बी अगर पी क्यू के बराबर है तो ये दोनों आपस में बराबर है, यानी कि ये दोनों भुजाएं बराबर हो गई। उसके अलावा बी सी और क्यू आर बराबर है, ये भी बराबर है, तो अगर ये वाली साइड ए है तो ये वाली भी ए है और ये इसके बराबर है तो ये वाली भी ए होगी, अगर ये बी है तो ये भी बी हो जाएगी। तो ये क्या बन गया आपका समरूप त्रिभुज। ये जो त्रिभुज है वो समरूप भी हो गया और सर्वांगसम भी हो गया, क्योंकि इनकी तीनों भुजाएं बराबर है। जब तीनों भुजाएं बराबर होंगी तो सर्वांगसम होंगे, और अगर त्रिभुज सर्वांगसम है तो वो समरूप होंगे होंगे। यहाँ पे कोण बी दिया है पचास, तो अगर ये पचास है तो ये भी पचास होगा, तो ये वाला भी पचास होगा और ये वाला भी पचास होगा। पूछ क्या रहा है आर की वैल्यू, तो आर की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी पचास डिग्री। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है यदि P अनुपात Q जो है वो दस अनुपात ग्यारह है, Q अनुपात R जो है वो ग्यारह अनुपात बारह है, तो P plus Q, Q plus R और R plus P का अनुपात क्या होगा। तो अगर हम पूरा इनका कंप्लीट रेशियो निकालें तो कैसे निकालेंगे। देखो P और Q का अनुपात दस अनुपात ग्यारह, Q और R का अनुपात ग्यारह अनुपात बारह, तो यहाँ पे ग्यारह, यहाँ पे ग्यारह जाएगा, यहाँ पे ग्यारह, यहाँ पर भी ग्यारह जाएगा। तो यहाँ पे आप ग्यारह ग्यारह तीनों जगह है तो हटा भी सकते हो, नहीं तो बाद में हटा लो। ग्यारह दसामन कितना हुआ एक सौ दस, ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस और यहाँ पे एक सौ बत्तीस, ग्यारह से काट दोगे ये कितना हुआ ग्यारह दसामन एक सौ दस, फिर ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस और यहाँ पे कितना आया बारह, तो P कितना आ गया दस, Q कितना आ गया ग्यारह, R कितना आ गया बारह, तो P plus Q यानी कि दस और ग्यारह इक्कीस अनुपात ग्यारह और बारह कितना हुआ आपका तेईस हुआ, और बारह और दस कितना हुआ आपका बाईस। तो ये जो चौथा वाला ऑप्शन है ये आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखो यहाँ पे, जो यदि परिवार की कुल मासिक आय कितनी है सत्तर हजार है, तो आपसे पूछ क्या रहा है, पूछ ये रहा है कि तो महीने में केवल भोजन और चिकित्सा पर किए गए व्यय के बाद परिवार के पास कितनी राशि बची। तो भोजन और चिकित्सा पे, भोजन पे अट्ठाईस परसेंट खर्च हुआ और चिकित्सा पे दस परसेंट, यानी कि टोटल अड़तीस परसेंट खर्च हो गया, तो बचा कितना बासठ परसेंट। तो सत्तर हजार का आपको क्या निकालना है, बासठ परसेंट निकालना है।
दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गए, सात दूनी चौदह और सात छंग सात दूनी चौदह, सात छंग बयालीस और एक कितना हुआ तैंतालीस, यानी कितना जाएगा आपका ये सात दूनी चौदह, ये चार है तो तैंतालीस हज़ार चार सौ होगा आपका, तैंतालीस हज़ार चार सौ, यानी कि पहला वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है कि पंद्रह एथलीटों और तीन प्रशिक्षकों का औसत जो वजन है वो कितना है, साठ किलोग्राम है। जब तिरसठ किलोग्राम औसत वजन के चार और एथलीट को समूह में शामिल किया जाता है तो समूह का औसत वजन क्या होगा। तो आप खुद देखो डिस्टर्बेंस कहाँ से हुआ। देखो सभी का पंद्रह जो पंद्रह एथलीट और तीन प्रशिक्षक, यानी कि टोटल अठारह लोगों का वजन कितना था, साठ था, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगर साठ वाले ही चार लोग और आ जाते तो कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन तिरसठ वाले आए तो कितना ज़्यादा है वेट इन लोगों का, तीन ज़्यादा है, तो चार लोगों पे कितना ज़्यादा हुआ, बारह। तो ये जो बारह है एक्स्ट्रा वाला वो सभी में बांट दो, तो कितने लोग हैं, पंद्रह तीन अठारह और चार ये लोग बाईस, तो बाईस लोगों के बीच में बांटोगे तो यहाँ पे छः यहाँ पे ग्यारह, तो ग्यारह पच्चीस पचपन पॉइंट मतलब फाइव पॉइंट कुछ आएगा, यानी कि जो सही एवरेज होगा वो कितना हो जाएगा, इसको जोड़ दो साठ पॉइंट फाइव कुछ आएगा, तो साठ पॉइंट फाइव के आसपास क्या होगा, इकसठ ही ले सकते हैं। तो दूसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है कि 10 सेंटीमीटर की भुजा वाले घन से काटे जा सकने वाले सबसे बड़े लंबवृत्तीय शंकु का आयतन क्या होगा। देखो अगर इस तरीके से कोई घन है, ठीक है, इस तरीके से अगर कोई घन है हमारा, तो इससे अगर हम शंकु काटेंगे तो इस तरीके से इसकी, इसका जो बेस होगा वो कुछ इस तरीके से होगा, यानी कि उसका जो व्यास है वो इसकी भुजा के बराबर होगा। तो व्यास अगर भुजा के बराबर तो रेडियस कितनी हो गई इसकी आधी पाँच, और हाइट क्या होगी इसकी भुजा के बराबर होगी, यानी कि h बराबर कितना हो जाएगा आपका दस। तो आयतन क्या हो जाएगा एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच, तो एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर मतलब पच्चीस और एच मतलब दस, तो कितना हो जाएगा आपका ढाई सौ पाई बटे कितना हो जाएगा तीन। तो पहला वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, पूछा है उस देश ने पर समान धनराशि खर्च की, मतलब किस पर समान धनराशि खर्च हो रही है। तो आप लोग देख पा रहे होंगे गोल्फ पे भी दस, दस परसेंट खर्च हो रही है और हॉकी पर भी, यानी कि गोल्फ और हॉकी होगा आपका। तो तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है यदि मोना और सोना मिलकर एक टाइपिंग कार्य को 18 दिन में पूरा कर सकते हैं और सोना अकेले इस कार्य को 24 दिन में पूरा कर सकती है, तो मोना अकेले उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेगी। पूरे टाइम एंड वर्क के क्वेश्चंस को लगाने के लिए मैंने दो चीज़ें आपको बताई कि एक तो आपको टोटल वर्क पता होना चाहिए और कैपेसिटी पता होना चाहिए, आप कुछ भी निकाल सकते हो। तो मोना मोना और सोना जी कार्य को अठारह दिन में करते हैं और सोना अकेले उस कार्य को चौबीस दिन में करता है। तो इसका एलसीएम कितना हुआ? बहत्तर। तो अठारह चौक बहत्तर, चौबीस तिया बहत्तर। सोना अकेले एक दिन में तीन लड्डू बनाती है, दोनों मिलकर चार बनाते हैं। इसका मतलब मोना एक दिन में एक लड्डू बनाती है। तो सारा का सारा लड्डू मोना से ही बनवाना है तो कितना समय लगेगा? बहत्तर बट्टे एक, यानी कि बहत्तर दिन लगेंगे, ठीक है। तो पहला वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है कि दो अंकों की कितनी संख्याएँ तीन या पाँच से विभाज्य है। तो तीन और पाँच से विभाजित होने वाली संख्या निकालनी है तो कैसे निकालोगे? पहले तीन से विभाजित होने वाली संख्या निकाल लो, फिर पाँच से विभाजित होने वाली संख्या निकाल लो, और उसमें से तीन और पाँच का मल्टीपल पंद्रह से विभाजित होने वाली संख्याएँ घटा दोगे तो तीन और पाँच से विभाज्य होने वाली केवल और केवल संख्याएं आएंगी। तो कैसे निकालेंगे? देखो, दो अंक की संख्या तीन और पाँच से विभाजित होने वाली, तो पहले तीन से विभाजित होने वाली संख्या निकालो। तो पहली संख्या जो तीन से विभाजित होगी वो क्या होगी? बारह, फिर पंद्रह, तो इसी तरीके से नाइन्टी नाइन, मतलब निन्यानवे तक संख्या होंगी जो तीन से विभाजित होंगी। तो इनकी संख्या बाद में निकाल लेते हैं। फिर पाँच से विभाजित होने वाली पहली क्या होगी आपकी? दस, और फिर पंद्रह, और ये पचानवे तक जाएगा। और फिर इसमें से घटाना है क्या? पंद्रह से विभाजित होने वाली संख्या है। तो पहली क्या होगी? पंद्रह, फिर आपकी तीस, और ये कहाँ तक जाएगा आपका? नब्बे तक। तो अगर संख्याएं निकालनी जिनके बीच में डिफरेंस बराबर है तो कैसे निकलता है? फर्स्ट नंबर और लास्ट नंबर का डिफरेंस। तो निन्यानवे और बारह का डिफरेंस कितना हुआ? सत्तासी, बटे इनके बीच का डिफरेंस प्लस वन। ऐसे यहाँ पे पचानवे और दस का डिफरेंस कितना हुआ? पचासी, और बटे गैप कितने का है? पाँच का प्लस वन। और यहाँ पे नब्बे में से पंद्रह गया तो कितना बचा? पचहत्तर, और बटे पंद्रह और प्लस वन। तो ये भी कितना आ जाएगा आपका? तीन दूनी छः और तीन नाम सत्ताईस, उनतीस और एक कितना हुआ? तीस। यहाँ पे कितना हो जाएगा? सत्रह और एक अठारह, और यहाँ पे कितना हो जाएगा? पंद्रह पच्चीस पचहत्तर और का पाँच और एक कितना हुआ? छः। तो टोटल संख्याएं कितनी? तीस और अठारह अड़तालीस, और उसमें से छः गया तो कितना बचा? बयालीस। यानी कि तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है कि एक्स स्क्वायर बटे y square plus y square बटे एक्स स्क्वायर बराबर सात है। तो एक्स क्यूब बटे y cube plus y cube बटे एक्स क्यूब निकालना है। तो देखो एक्चुअल में ये वाई क्यूब आपको जो है वो कंफ्यूज करने के लिए दिया गया है। मतलब यहाँ पे सिर्फ ये देखो, अगर यहाँ पे x बटे वाई है तो यहाँ पे y बटे x है, यानी कि एक दूसरे के कॉन्जुगेट दिए हैं। तो आप इसे ऐसे भी समझ सकते हो कि x plus one upon x की वैल्यू सात है और आपको x cube plus one upon x cube की वैल्यू निकालनी है। क्लियर?
क्योंकि ये भी हमने उसी के सिमेट्री मान लिया, क्योंकि एक दूसरे का उल्टा दिया हुआ है। तो अगर ये आपका यहाँ पे एक्स स्क्वायर हो जाएगा, x square plus one upon x square बराबर सात, तो अगर हमें x plus one upon x निकालना है तो दोनों तरफ दो जोड़ना पड़ेगा, तो x plus one upon x का होल अप स्क्वायर बराबर कितना आया नौ, तो उसका अंडर रूट लेंगे तो कितना आ जाएगा तीन। तो x plus one upon x बराबर अगर तीन आ गया तो x cube plus one upon x cube का क्या होगा आपका, तीन का क्यूब माइनस तीन इंटू तीन, तो तीन का क्यूब कितना हुआ सत्ताईस माइनस नौ बराबर कितना हो जाएगा आपका अठारह। तो तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है एक छात्र को चार विषयों में प्राप्त औसत अंक पचहत्तर है, लेकिन जब उसमें अंग्रेजी के अंक भी जोड़ दिए जाते हैं तो कुल औसत जो है वो सत्तर हो जाता है, तो उस तो उसे अंग्रेजी में कितने अंक मिले? कोई दिक्कत वाली बात नहीं। देखो चार विषय का जो एवरेज है वो कितना है पचहत्तर, जब अंग्रेजी के भी अंक जोड़ दिए जाते हैं तो टोटल सब्जेक्ट कितने हो गए पाँच और एवरेज कितना हो गया सत्तर, तो यहाँ पे कितना घट रहा है पाँच, यहाँ पे कितना बढ़ रहा है एक, इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो, इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो, तो ये क्या आएगा, जो नई संख्या आई है या जो नया वैल्यू आया है उसकी वैल्यू आपको पता चल जाएगी। तो पाँच चक्कू बीस माइनस का और ये प्लस का सत्तर, तो जो नई सब्जेक्ट आया है या नया सब्जेक्ट आया है वो कितना है पचास है। तो तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट। अभी जब मैं आपको बेसिक जो मैथ्स है उनकी भी क्लास प्रोवाइड कराऊंगा, एक क्लास में कंप्लीट चैप्टर करेंगे, तो उसमें ये सारे कॉन्सेप्ट मैं आपको बताऊंगा कि कैसे ऐसे क्वेश्चंस को लगाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है, पूछा है आपसे कि सबसे बड़ा अंक कौन सा होगा, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। देखो दो बटे तीन का मतलब क्या हुआ पॉइंट सिक्स सिक्स, ये पॉइंट सिक्स टू दिया है, ये पॉइंट एट जीरो है, तो सबसे बड़ा क्या होगा आपका, ये तीसरा वाला जो नंबर है वो सबसे बड़ा होगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है एक ठोस गोलार्ध का संपूर्ण पृष्ठीय जो क्षेत्रफल है वो 16,632 सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो इसका आयतन कितना होगा? तो अर्ध गोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होता है थ्री पाई आर स्क्वायर, तो तीन पाई का मतलब बाईस बटे सात इंटू आर स्क्वायर बराबर कितना है सोलह हजार छह सौ बत्तीस। तो ग्यारह से काटेंगे, ग्यारह दूनी बाईस, तो ग्यारह इक्कन ग्यारह, ग्यारह पच्चीस पचपन और ग्यारह इक्कन ग्यारह और ग्यारह दूनी बाईस, फिर छः से काट लेंगे तो छः दूनी बारह, छः दूनी बारह हुआ आपका, छः पंचे तीस और छः दूनी बारह, तो आर स्क्वायर बराबर कितना आ गया सात, और फिर से अगर हम सात से काटें तो सात या इक्कीस और सात छंग बयालीस, तो अगर आर निकालें तो सात और छः यानी कि बयालीस आ जाएगा। तो अर्धगोले का आयतन कितना होगा दो बटे तीन पाई आर क्यूब, दो बटे तीन पाई की वैल्यू बाईस बटे सात आर क्यूब यानी कि बयालीस इंटू बयालीस इंटू बयालीस, तो सात या इक्कीस दूनी कितना हुआ बयालीस, देखो बाईस दूनी चवालीस दूनी कितना हुआ अट्ठासी इंटू बयालीस इंटू बयालीस, ठीक है। अब इसे जब मल्टीप्लाई करेंगे हम तो यही आ जाएगा आपका तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट होगा।
अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है, एक डीलर एक मशीन को 15 परसेंट की छूट देने के बाद एक लाख बाईस हज़ार सात सौ में बेच, बेचना चाहता है। मशीन पर कितना मूल्य अंकित था? कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पंद्रह परसेंट की छूट देने के बाद इतने का बेच रहा है, यानी कि एमआरपी का जो पचासी परसेंट है उसकी वैल्यू एक लाख बाईस हज़ार सात सौ है। तो सौ परसेंट की वैल्यू क्या होगी? एक लाख बाईस हज़ार सात सौ बटे पचासी इंटू हंड्रेड। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका? ये आपका आएगा बीस और यहाँ पे कितना आएगा सत्रह। तो अगर हम इससे सौ हटा दें, देखो दो जीरो हटा दें, तो यहाँ पे हम क्या ले सकते हैं दो हज़ार। तो बस इसको काटना है, बारह सौ सत्ताईस को सत्रह से काटो तो कितने बाद आएगा? देखो सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस हुआ, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस हुआ, कितना बचा आपके पास? सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस और तीन बचा, तो सैंतीस, सैंतीस हुआ और सत्रह दूनी कितना हुआ चौंतीस। तो बहत्तर को दो से अगर मल्टीप्लाई करें तो एक सौ चवालीस आता है, यानी कि जो भी ऑप्शन आएगा वो एक सौ चवालीस पॉइंट समथिंग आएगा। तो ये जो पहला वाला ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा, ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो उनको इसी अप्रोच से लगाते हैं, ऐसा नहीं कि पूरी कैलकुलेशन करेंगे। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है एक त्रिभुज एबीसी में बी पर समकोण है, तो हमने बना लिया भाई बी पर समकोण है, clear. A B C tan A बराबर जो है वो एक बटे रूट तीन है, तो अगर इसको हम एंगल ले रहे हैं तो इसके सामने वाली भुजा क्या होगी, लंब होगी और ये आधार होगा। तो टेन ए बराबर वन बटे रूट तीन है, यानी कि ये आपका वन होगा और ये रूट तीन होगा, तो ये कितना हो जाएगा आपका दो, क्योंकि रूट तीन वन और दो का ट्रिपलेट होता है। अब साइन ए बराबर क्या होगा, अगर इसको एंगल ले रहे हैं तो लंब क्या होगा, ये होगा, और कर्ण क्या होगा, ये होगा, तो एक बटे दो। कॉस सी बराबर अगर इसको ले रहे हैं तो आधार बटे कर्ण, तो आधार एक होगा और ये दो होगा, एक बटे दो। प्लस कॉस ए, अगर इसको ए ले रहे हैं तो आधार ये होगा, कितना हो जाएगा रूट तीन बटे दो। साइन सी बराबर क्या हो जाएगा आपका लंब बटे कर्ण, यानी कि रूट तीन बटे दो। तो ये एक बटे चार प्लस रूट तीन इंटू रूट तीन बराबर तीन, तीन बटे चार, तीन और एक कितना हुआ चार बटे चार का मतलब क्या हुआ एक, यानी कि दूसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है एक डीलर अपने माल को क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करता है, लेकिन एक किलोग्राम के लिए 900 ग्राम तोलता है, तो उसका लाभ कितना होगा। कोई दिक्कत वाली बात नहीं, देखो 900 ग्राम तोलता है यानी कि उसने 100 किलोग्राम का चूना लगाया, तो 100 किलोग्राम का फायदा जो उसे हुआ तो कितना दे के हुआ, 900 ग्राम दे करके हुआ, यानी कि 900 पर ही फायदा हुआ। तो 100 पे कितना होगा, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गए, सौ बटे नौ का मतलब क्या हुआ ग्यारह से एक बटे नौ परसेंट। आप ऐसे भी समझ सकते हो कि अगर एक ग्राम बराबर एक रुपये मान लें तो एक हज़ार ग्राम की वैल्यू, एक किलोग्राम की वैल्यू कितनी होगी, एक हज़ार ग्राम, और एक हज़ार ग्राम का प्राइस कितना हो गया एक हज़ार। तो एक हज़ार अब लेकिन 900 लेकिन एक किलोग्राम के लिए 900 ग्राम तोलता है, यानी कि पैसे तो क्रय मूल्य पर बेचने का मतलब एक हज़ार की चीज़ को एक हज़ार में ही बेचने के लिए बोलता है, लेकिन जब तोलता है तो माल कितने का देता है? 900 का। तो कितने का नुक्स उसे फायदा हुआ? 100 का। 100 का फायदा हुआ 900 पे। तो ऐसे भी आप समझ सकते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पे ये दिया हुआ है r plus one upon r की वैल्यू निकालनी है। तो अगर हम पलट दें इसे तो r square minus eight r plus one बटे एट are बराबर क्या हो जाएगा? चौदह। तो आठ यहाँ पर से हटा दो, इधर गुणा में भेज सकते हैं, तो चौदह अट्ठे कितना हो गया आपका? एक सौ बारह। ठीक है, आर से अगर डिवाइड करें तो आर माइनस आठ प्लस वन अपान आर बराबर एक सौ बारह। तो इधर आएगा ये प्लस का हो जाएगा, यानी कि r plus one upon r बराबर आपका कितना हो गया? एक सौ बीस। तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है किसी मूलधन पर 25 परसेंट की ब्याज दर से दो वर्ष में प्राप्त चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज में जो अंतर है वो 1725 है, जिसमें चक्रवृद्धि ब्याज के मामले में ब्याज जो है वो वार्षिक रूप से चक्रवृद्धि होता है। तो मूलधन क्या होगा? तो आपको ये बात पता होनी चाहिए कि दो साल का जो सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट का डिफरेंस है वो आर का आर परसेंट होता है। तो 25 का 25 परसेंट कितना हो गया? 6.25 परसेंट हो गया, और इसकी वैल्यू कितनी है? 1725। तो आपको 100 परसेंट की वैल्यू निकालनी है, निकाल लो 1725 बटे six point two five into hundred. अगर हम पॉइंट हटाएंगे तो दो जीरो और बढ़ा देंगे, यानी कि 100 बढ़ जाएगा। तो 25 चक्कू 100 और 25 25 सावन 625 होता है, 25 चक्कू 100। तो 16 से मल्टीप्लाई करेंगे, 16 पंचे 80, 16 दूनी 32 और 8 कितना हुआ 40, हासिल लगा 4 और 16 सत्ते एक सौ बारह और 4 कितना हुआ 16, हासिल लगा कितना आपका 11 और 16 एक 16 और 11 कितना हुआ 27, सत्ताईस हजार छः सौ। यानी कि दूसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। ये बोर्ड मास का क्वेश्चन है, तो नॉर्मली से सॉल्व करोगे तो ये कितना जाएगा, देखो सात तिया, इस वाले पोर्शन को पहले सॉल्व कर लो। देखो चार दूनी आठ, आठ तीन कितना हुआ ग्यारह बटे चार माइनस तीन बटे दो, तो ये कितना हो जाएगा चार अगर नीचे एलसीएम ले लें तो ग्यारह माइनस छः यानी कितना हो जाएगा आपका पाँच बटे चार। तो तीन में से पाँच बटे चार जाएगा तो चार तिया बारह में से पाँच गया तो सात बटे चार, यानी कि इस वाले पोर्शन की हमने जो वैल्यू है वो निकाल ली कितनी, सात बटे चार। इस वाले की वैल्यू हमने निकाल ली इस पूरे पोर्शन की सात बटे चार, और ये कितना है ए बटे चार बराबर जीरो, और ये कितना आएगा माइनस का, यहाँ पे देखो सात तिया इक्कीस छः, इक्कीस छः सत्ताईस बटे सात, और डिवाइड को अगर गुणा में चेंज करेंगे तो अंश और हर पलट जाएगा सात बटे चौवन, तो इससे कैंसिल हो गया, यहाँ पे कितना आएगा एक बटे दो माइनस सात बटे चार, तो यहाँ पे चार अगर एलसीएम ले लें तो कितना हो जाएगा दो माइनस सात, तो माइनस का पाँच बटे चार, तो ये उधर जाएगा तो ए बटे चार बराबर पाँच बटे चार, तो चार से चार कैंसिल हो गया, ए बराबर कितना आ गया आपका पाँच।
अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है आठ मीटर गुणे छः मीटर इंटू बाईस पॉइंट फाइव सेंटीमीटर की दीवार के निर्माण के लिए 25 सेंटीमीटर 11.25 सेंटीमीटर इंटू छः सेंटीमीटर की कितनी ईंटों की आवश्यकता होगी। तो क्या करेंगे, दीवार के आयतन को इसके आयतन से डिवाइड कर दो तो ईंटों की संख्या आ जाएगी, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आठ मीटर, मीटर को अगर सेंटीमीटर में चेंज करें तो दो जीरो बढ़ जाएंगे, यहाँ पे कितना हो जाएगा 600, यहाँ पे 22.5 बटे 25 इंटू ग्यारह पॉइंट टू फाइव इंटू छः। तो देखो अगर यहाँ पे हम एक जीरो बढ़ा दें तो पॉइंट दो अंक के बाद यहाँ पर भी यहाँ पर भी है, तो इसका दुगना ये होता है, दो तिया कितना हुआ छः, फिर यहाँ पे देखो पच्चीस चक्कू कितना होता है सौ, तो चार अट्ठे कितना हो गया बत्तीस, और ये कितना हुआ दो सौ हो जाएगा, तो बत्तीस दूना कितना हो गया आपका चौंसठ सौ, यानी कितने ईंटों की आवश्यकता पड़ेगी, चौंसठ सौ ईंटों की आवश्यकता पड़ेगी। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है एक कस्बे की जनसंख्या अस्सी हजार है, पहले वर्ष में इसमें आठ परसेंट की कमी होती है और दूसरे वर्ष पाँच परसेंट की वृद्धि होती है, तो दूसरे वर्ष के अंत में जनसंख्या कितनी होगी। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अस्सी हजार जनसंख्या है, आठ परसेंट की कमी हुई यानी कि बयानवे बटे सौ, फिर पाँच परसेंट की वृद्धि हो गई यानी कि एक सौ पाँच बटे सौ, तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गए, फिर दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गए। अब देखो एक सौ बयानवे इंटू एक सौ पाँच को आठ से मल्टीप्लाई करो तो कितना आ जाएगा आठ पंचे चालीस, चार आठ इक्यावन आठ। अब आप देखो जीरो आएगा और चार दूनी आठ, यानी कि जीरो आठ के कहाँ पे आ रहा है, तो एक ही संख्या ऐसी है जिसके लास्ट में जीरो आठ आ रहा है, तो यही वाला ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। पूरा क्वेश्चन सॉल्व करने की जरूरत भी नहीं है और आपको इसी अप्रोच को एग्जाम में भी लगाना है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है यदि two A plus five B बराबर बारह, ए बी बराबर है तीन, तो four A square plus five B square कितना होगा। तो इसका स्क्वायर कर दो, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा फोर ए स्क्वायर प्लस पच्चीस B square plus two A B, यानी कि two into two A into five B बराबर कितना हुआ आपका एक सौ चवालीस। इसकी वैल्यू निकालनी है, ये कितना आ गया दो दूनी चार पंचे बीस ए बी, तो बीस ए बी का मतलब बीस तिया कितना हुआ साठ, तो साठ अगर एक सौ चवालीस में से घटाओगे तो कितना आ जाएगा आपका चौरासी, यानी कि पहला वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। तो उम्मीद करता हूं कि अगर आपने क्लास पूरी देखी होगी तो बहुत अच्छे तरीके से सारी चीज़ों को आप समझ पाए होंगे। आपको करना क्या है, इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करना है। उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।